पेट्रोल डेजल प्राइस की कीमतों में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है इसका असर अनिकारपदार्थों और जुरत की अनिवस्तों के दाम पर भी पड़ा है कहने का मतलब है अब लोगों को पहले से जादा पैसे देकर समान खरीदने पड़ रहे हैं इसने लोगों को बज़ग बिगार दिया है पेट्रोली मुद्पादों की बढ़ती कीमतों का असर महंगाई पर भी पड़ा है इस पर शियासत भी गर्माने लगी है इस मुद्दे को लेकर कॉंग्रेस पार्टी लगातार बीजेपी पर हमला बोल रही है आलम तो यह है कि केंद्रे मंत्रियों से उठते बैठते चलते फिर ते जवाब मांगा जा रहा है हाली के दिनों में कुछ ऐसा ही देखने को मिला जहां महंगाई के मुद्दे को लेकर केंद्रे मंत्री से फ्लाइट में सवाल जवाब किया जा रहा है मोधी सरकार से पहले जब वीजेपी विपक्ष में थी तो उनके भी कई नेता इसको लेकर प्रदाशन करते रहते थे इसमें इसमृति इरानी काफी मुखर होकर आगे आती थी और यही वज़ा है कि भैंगाई की मुद्धे पर स्मृति इरानी को वेपक्ष बहुत याद करता है इसी कड़ी में कॉंगरिस नेता निट्टा इसूजा का वीडियो सामने आया जिसमें वा तेल की बढ़ती कीमतों को लेकर केंद्री मंत्री से सवाल करती नजर आ रही है या पूरी खटना दिल्ली गोवा हाटी फ्लाइट में सफर के दौरान खटित होई वीडियो में आप देख सकते हैं कि निट्टा इसूजा स्मिर्टा इरानी से गैस के दाम को लेकर कुछ कह रही होती है इस दौरान स्मिर्टे इरानी को इसूजा से लोगों के उतरने के लिए रास्ता देने के लिए कहते हुवे देखा जा सकता है वही रस्तोई गैस की कमी को लेकर जब उन्होंने सवाल किया तो उन्होंने कहा कि प्लीज जूट मत बोलिए महिला के सवाल पर स्मिति रानी भी किन सरकार के जन्हित कारी कामों को प्लेन से लेकर एरो ब्रिस तक महिला सवाल करती रही और ये बहस खिचती चली गई इस वीडियो का डिसुजा ने ट्विटर पर वीडियो शेयर किया है जिस पर लोगों ने अपने अपने हिसाब से प्रतिक्रिया दी है जहां कई लोगों ने नेटा डिसुजा की तारीफ की है तो हही कुछ लोगों ने स्मिती का पक्ष लेते हुवे कॉंगरस नेटा को गलत ठहराया आपको बता दे कि सावाल करने वाली ये महिला कॉंगरस की प्रेसिडेंट नेटा डिसुजा है लोगो पूंगा बिरोप्स स्मिती जी रहाँ प्रेटा प्रेश रहाँ प्रेश रहाँ को रहाँ अगैक नेटाज़ आध प्रेट्र आखवक्ते है कर दो छूले वाप मिफिए न्यूंच रॉली खूले लाउंगे लुष मुझेल को dagने के रहå शहें मैं पीछ चंग पाली को त्यूंग प्रेपोरीब वार टेंक अक्तो बमाने एंधरीए ब्री पास्ते संवाना बाल झाल झाल